हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The Perfect Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग CTET 2023 जो जुलाई में होने वाला है, जो अभी हाल फिलहाल में इसका Notification जारी हो चुका है, इसके बारे में हम लोग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझेंगे जो आपको जानना जरूरी है। जैसे इसके बारे में एलिजिबिलिटी के बारे में जानेंगे कि क्या इसको सिर्फ डीएलएड यानी बीटीसी वाले ही भर सकते हैं या फिर बीएड वाले भी इसके लिए मान्य होंगे। उसके साथ साथ इसकी लास्ट डेट और इसकी फीस, चाहे आप जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी से बिलोंग कर रहे हैं और अपीयरिंग वाले स्टूडेंट क्या इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, सेंटर आपको कहां मिलेगा, इसके बारे में संपूर्ण इंफॉर्मेशन होने वाली है। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट में इसके क्लास से रिलेटेड भी इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे कि कब से इसकी प्रॉपर क्लास हम आपको चलाएंगे और कब आपको क्लास मिलेगी। सबसे पहले यदि इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें, सबसे पहले इसकी योग्यता की बात करें तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। कुछ यहाँ पे लगातार आप बच्चों को मैसेज भी आए कि सर क्या इस बार केवल डीएलएड वाले बच्चे अप्लाई करेंगे पेपर वन के लिए जो क्लास एक से लेकर फाइव तक होता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अभी तक सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं आया, कहने का मतलब उसका जो कोई निर्णय नहीं आया, तो तब तक बीएड वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इस पॉइंट से बिल्कुल एक तरीके से आप निश्चिंत रहिए कि बीएड प्राइमरी से बाहर बिल्कुल भी नहीं होगा, इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। तो चाहे आप पेपर वन पेपर टू दोनों की बात करें तो बीएड भी इसके लिए एलिजिबल है और बीएड वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं और डीएलएड वाले बच्चे तो अप्लाई कर ही सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। और लास्ट डेट की यदि हम लोग बात करें इंपॉर्टेंट डेट में, तो आपका फॉर्म कब से भराना स्टार्ट हो रहा है, तो आप कहोगे सर जी कि हमारा फॉर्म जो भराना स्टार्ट हो रहा है वो 27 अप्रैल से भराना स्टार्ट हो रहा है। कब से? कहोगे सर 27 अप्रैल से फॉर्म भराना स्टार्ट हो रहा है और इसकी लास्ट डेट कब है? तो कहोगे सर जी 26 मई को। कब? तो 26 मई को इसकी लास्ट डेट है। और ध्यान से मेरी बात को याद रखिएगा, 27 से फॉर्म स्टार्ट हुआ है और जल्दी से जल्दी आप फॉर्म को भर देंगे तो अपने पसंदीदा जो आपका सेंटर, एग्जामिनेशन सेंटर, वो आपको प्राप्त हो जाएगा, वरना बाद में आपको दूर आपको सेंटर मिलेगा। तो बच्चों और बच्चे जितने भी छात्र छात्राएं होती हैं उनको कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग एक तरीके से फॉर्म भरिएगा तो आपको सेंटर आपके नजदीक मिल जाएगा। अच्छा, अब जो सबसे ज्यादा बच्चों को क्वेरीज आई व्हाट्सएप पे, Telegram पे, वो ये कि सर जी क्या अपीयरिंग वाले स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं? तो बिल्कुल यस, अपीयरिंग वाले स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप बीएड फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, सेकंड में हैं, थर्ड में हैं, फोर्थ में हैं, अपीयरिंग में हैं, अभी बीएड क्लियर नहीं हुआ है, और चाहे first year second year BEd में है, तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। डीएलएड कर रहे हो तब भी अप्लाई कर सकते हो यदि आप अपीयरिंग कैंडिडेट हो तो, ठीक है। तो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, जितने इंफॉर्मेशन बता दिए। अच्छा, कुछ बच्चे कहेंगे सर फीस के बारे में तो आपने बताया नहीं, तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। यदि आप जनरल, ठीक है, यदि आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं और पेपर वन यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको एक हजार रुपए देना पड़ेगा फॉर्म भरते समय। यदि पेपर वन पेपर टू, अच्छा जब हम पेपर वन कह रहे हैं तो इसको सिर्फ प्राइमरी याद, याद रखिएगा। जब पेपर टू की बात कर रहे हैं तो इसमें जूनियर यानी सिक्स टू एट वाले बच्चे आएंगे, ठीक है। तो पेपर वन पेपर टू दोनों यदि आप भर रहे हो, ओबीसी जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो आप लोग, तो आपको बारह सौ रुपए देना रहेगा। यदि आप एसटी एससी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो पेपर वन के लिए पांच सौ रुपए और पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए आपको छह सौ रुपए देना पड़ेगा।
इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप फॉर्म भर सकते हो या फिर किसी भी साइबर के यहाँ से, कैफे वाले के यहाँ जाके आप फॉर्म को भरवा सकते हो, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो The Perfect Study आपको प्रोवाइड करता है, पिछली बार जितने बच्चे बिल्कुल शांति से सेलेक्टेड क्लास को किए थे, अधिकतर बच्चे ने एक तरीके से CTET क्वालिफाई कर ही लिया है। कुछ बच्चों का यदि रह गया तो अब की बार उनका और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जो बच्चे नए हैं उन ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, बिल्कुल बेसिक से आपकी क्लास हम स्टार्ट करेंगे, जैसे बीएड की कक्षाएं चलाते हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए एक एक पॉइंट को समझाएंगे, ताकि CTET ऐसा ना हो कि एक नंबर दो नंबर से रहेगा नहीं, बिल्कुल अच्छे नंबरों से आप क्वालिफाई कर जाओगे। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, क्लास तो हम स्टार्ट करेंगे, उसके साथ साथ रिवीजन करने के लिए आप एक तरीके से CTET का कंप्लीट नोट्स भी इस नंबर पे लेके बिल्कुल एक तरीके से कांटेक्ट करके व्हाट्सएप के नंबर पे आप CTET का कंप्लीट नोट्स भी ले सकते हो और बेहतर आपकी तैयारी भी हो जाएगी। जैसे बीएड आपका अच्छे से हो रहा है, उसी प्रकार से दोस्त बीएड के साथ साथ CTET भी आपका हो जाएगा, इतना हम आपको आश्वासन दे रहे हैं। तो बिल्कुल अच्छे से ईमानदारी पूर्वक आप तैयारी करिए। इससे संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो हम आप तक जरूर और शेयर करते रहेंगे। क्लास जल्दी स्टार्ट हो जाएगा, प्रीवियस ईयर से हम लोग शुरुआत करेंगे, बिल्कुल जी तोड़ मेहनत करेंगे और आपका CTET अच्छे से क्वालिफाई होगा, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं दोस्त पूरी इन्फॉर्मेशन को समझोगे। Telegram चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो The Perfect Study के Telegram चैनल से आप ज्वाइन हो जाइए। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग किसी क्लास के साथ, तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखो। आप सभी भाई बहन को जय हिंद, जय भारत।